हेलो दोस्तो आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सस्क्राइब कीजिए हमारी चैनल जोब भंडार को और साथ ही दबाए इस बैल आइकन को हेलो दोस्तो एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भरती की अपडेट लेकर आया है यहाँ पर हम बात करने वाले है सत्यवादी राजा हरिशंद्र होस्पिटल में सीनियर रेजिडेंट के लिए भरती होने जा रही है जिसके लिए आल इंडिया से मेल फी मेल कंडिडे अपलाई कर सकते है और अपलाई कर सकते है बिना किसी अविदन सुल्क के दोस्तो आपको सेल्डी यहाँ पर मिनने वाले है 67,700 से 2,08,700 रुपे पर मंत और आपका सेलेक्शन यहाँ पर वाकिन इंट्रू के दवारा होने जा रहा है वाकिन इंट्रू कंडक्ट होने जा रह इंट्रू में कैसे पार्टिपेट कर सकते हो जो कि ये पुरी टिटेल में आगे आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तो पुरी जानकारी के लिए बने रही है इस वीडियो में हमारे साथ अंतक दोस्तो ये आपके सामने इस भड़ती का ओपिसल नोटिविकेसन है जो जारी किया गया था साथ चार दो जार वीश को और ये भड़ती होने जा रही है सत्यवादी राजा हरिश्चन होस्पिटल में सीनियर रेजिडेंट पोस्ट के लिए जिसके लिए वाकिन इंट्रू कर सकते हैं और दोस्तो बात कर लेते हैं किस पोस्ट पर अपलाई करने के लिए कैया एलिजिविल्टि होना ज़रूरिया है सीनियर रेजिडेंट के लिए एंब़ीबीस और साथ चारफ गरजय डिग्री ये डिप्लोमा होना जरूरिया है और दो साल का Experience होना जरूरिया हु वो भी government approved hospital में दोस्तों बात कर लेते हैं senior resident casualty post के लिए यहाँ पर भी MBBS degree होना जरूरी है और साथ साथ 2 साल का experience होना जरूरी है वो भी government approved hospital में दोस्तों अब देख लेते हैं यहाँ पर apply करने के लिए क्या age होना जरूरी है यहाँ पर category wise maximum age दे रखी है जो इस परकार है general के लिए 40 साल और SCST के लिए 45 साल और OVC के लिए यहाँ पर 43 साल age दे रखी है दोस्तों इस age के candidate इस post के लिए apply कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं आपको यहाँ पर sale कितने मिनने वाली है दोस्तों आपको sale मिनने वाली है लेवल 11 के हिसाब से 67,700 से 2,8,700 रुपे पर मंत आपको sale मिनने वाली है दोस्तों आपका selection यहाँ पर interview के दवारा होने जा रहा है और यहाँ पर बता दिया गया है कि आप interview में बिना किसी fee के appearing हो सकते हो जी हाँ दोस्तों आप बिना किसी fee के interview में participate कर सकते हो दोस्तों interview registration के लिए आपको issue hospital में conference room number 103 में 9am से 11am तक पहुचना होगा दोस्तों यहाँ पर बता दिया गया है कि जो candidate यहाँ पर select किये जाएंगे उस candidate को immediately join करना होगा वो भी 7 दिन के अंदर और जो candidate immediately join कर सकते है वो candidate इसके लिए apply कर सकते है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको और ज़्यादा जान कर चाहिए तो आप इस official notification को डाउनलोड कर सकते हो इस का लिए को मैं इस वीडियो के description में दे रहा हूँ वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इस recruitment की पूरी detail आसानी से check out कर सकते हो और फिर वाकिन इंट्रू में 134220 को participate कर सकते हो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और सेर जरूर करे अगर आपने भी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर ले क्योंकि आगे भी हम आपके लिए इसी बड़ी भरती की update लेकर आने वाले है